इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Intelligence Agencies भारत की और दुनिया की। एग्जाम में कौन कौन सी पूछी जाती हैं, बहुत बार पूछा जाता है एम आई फाइव कहाँ की है या एम आई सिक्स कहाँ की है, मोसाद कहाँ की है। तो Intelligence Agencies इंडिया में कौन सी हैं और बाहर कौन सी हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नेशनल सिक्योरिटी क्या होती है? नेशनल सिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि आप अपने देश को बचाएं। किन किन चीज़ों से? आतंकवाद से, टेररिज्म से, एस्पियोनाज। एस्पियोनाज मतलब होता है जब आपको कोई जासूसी करता है, स्पाई करता है, और सैबोटाज मतलब किसी भी देश के बड़े, बड़ी पहल को ख़त्म करने की कोशिश, उसे बोलते हैं सैबोटाज करना। किसी भी चीज़ को ख़त्म करना, किसी भी प्लान को ख़त्म करना, तो उसे बोलते हैं सैबोटाज। तो विदेशी जो ताकतें हैं वो हमेशा इस कोशिश में रहती हैं कि हर कंट्री के अपने इंटरेस्ट होते हैं, हर कंट्री के अपने स्थायी मोटिव्स होते हैं, तो हमें नेशनल सिक्योरिटी के पर्पज़ से Intelligence Agencies की ज़रूरत पड़ती है, चाहे वो आंतरिक सुरक्षा हो चाहे वो बाहरी सुरक्षा है। तो दोनों पे हमें ध्यान रखना होता है और इसीलिए अलग-अलग एजेंसीज की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अगर मैं इंडिया का एग्जांपल दूं, एक आईबी होता है intelligence bureau और एक रॉ होता है। ये दोनों ही Intelligence Agencies हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है? रॉ देखता है बाहरी सुरक्षा, फॉरेन इंटेलिजेंस गैदर करता है। intelligence bureau जो है जनरली आंतरिक सुरक्षा देखता है, इंटरनल इंटेलिजेंस गैदर करता है। तो इस तरह से अलग-अलग महकमे हैं, अलग-अलग विभाग हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं, तो उनको हम स्टडी करेंगे। जैसे एक बार क्वेश्चन आया था कि ओ डी एन आई कहाँ की है या सी आई ए कहाँ की होती है, तो इनको हम बहुत डिटेल में तो नहीं जाएंगे, एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बताता हूं आपको अमेरिका। अमेरिका की इंटेलिजेंस कम्युनिटी होती है जिसे आईसी बोलते हैं, और इसके बहुत सारे अंग होते हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन जो एग्जाम में आप पूछते हैं वो सिर्फ दो पूछते हैं, और वो है इंडिपेंडेंट एजेंसी, जो वहां पे अमेरिका में इंडिपेंडेंटली काम करती हैं सुरक्षा एजेंसी। तो एक का नाम है ओडनी और एक का नाम है सीआईए। इसके अलावा अमेरिका में एक डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस भी होता है जिसमें ये सारी एजेंसी होती हैं, राइट, जैसे D I A, N S A, N G A, N R O या air force intelligence, naval army, marine corps intelligence, space force वगैरह। फिर वहाँ पे अदर डिपार्टमेंट और एजेंसी होती हैं जिनमें सात होती हैं टोटल, राइट। और लेकिन हमें जो याद रखना है वो है सिर्फ इंडिपेंडेंट एजेंसी, जो दो हैं, एक तो है ओडनी, O D N I. ओडनी की फुल फॉर्म है office of the director of national intelligence, जिसे अमेरिका में ओडनी बोलते हैं। ये इंटेलिजेंस जो है टेररिज्म के विद रिस्पेक्ट कलेक्ट करती है, ठीक है, आतंकवाद को रोकने के लिए काम करती है ओडनी। और फिर है सीआईए। सीआईए जो है वो फॉरेन कंट्रीज की इंटेलिजेंस गैदर करती है।
ठीक है, इंटेलिजेंस गैदर करने का मतलब क्या होता है? आप विदेशी जो ताकतें हैं, विदेशी जो संगठन है, पता करो कि वो क्या करना चाहती हैं आपके देश में, क्या उनकी गतिविधियाँ चल रही हैं। हर बार ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ बम फोड़ना ही रोकने को रोकना हमारा उद्देश्य है, लेकिन उनके विचार क्या हैं, वो हमारे देश को कैसे अस्थिर करना चाहते हैं, अनस्टेबल करना चाहते हैं, क्या क्या गतिविधियाँ कर रहे हैं, वो हमारे देश में इलीगल पैसा कैसे भेज रहे हैं, वो हमारे देश को अनस्टेबल कैसे करना चाह रहे हैं, अराजकता फैलाना चाह रहे हैं, एनार्की फैलाना चाह रहे हैं, यहाँ पे पेंडेमोनियम कर रहे हैं, वो कोलाहल मचाना चाह रहे हैं या राजनीतिक अस्थिरता की कोशिश कर रहे हैं। तो दूसरे कंट्री हमारे देश को बहुत तरीकों से नुकसान पहुंचाते हैं। उसमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ बम फोड़ने से ही नुकसान पहुंचाते हैं। क्या वो ऐसी कोई किताबें छपवा रहे हैं जिनसे हमारे देश में कोई विचारधारा पनप रही है अंदर ही अंदर? अब जैसे जो माओइज्म है भारत में, तो वो चाइना की माओ जेडोंग की फिलोसॉफी पे चलते हैं, तो एक तरह से वो चीन की दी हुई दिक्कत है, राइट। हाँ, ऑब्वियसली उसमें और भी बहुत सारे फैक्टर हैं, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। उनको माओ माओइस्ट को हथियार देना, उनको पैसा पहुंचाना, उनके जो लिखे हुए ग्रंथ हैं उनको प्रकाशित करना, उनकी लिखी हुई किताबों को प्रकाशित करना जिससे उनकी आइडियोलॉजी और पनपे, ठीक है, लोगों को भड़काना, धर्म परिवर्तन करना, बहुत कुछ होता है, बहुत चीज़ें देखनी पड़ती हैं। एक देश इतनी बड़ी एंटिटी होती है, इतने सारे लोग होते हैं, इतने सारे राज्य, इतने सारे शहर, उनमें कहाँ कौन क्या सोच रहा है, तो वो इंटेलिजेंस गैदर करना उसे बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे ओडनी और सीआईए दोनों अमेरिका की हैं। ओडनी काम करता है मेनली आतंकवाद के खिलाफ और सीआईए काम करता है फॉरेन कंट्री और ग्लोबल इश्यूज के ऊपर। फिर अमेरिका में एफबीआई भी आता है एग्जाम में। एफबीआई कहाँ का है? जैसे भारत में सीबीआई होता है ना, अमेरिका में एफबीआई होता है, बस federal bureau of investigation. FBI ये वहां की इंटेलिजेंस और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है। इसका काम है वहां पे इंटरनल सिक्योरिटी, काउंटर टेररिज्म और काउंटर इंटेलिजेंस। और इनमें बहुत ओवरलैप होता है, ऐसा नहीं है कि इसका काम ए है और उसका बी है, बहुत ओवरलैप होता है। वो ए, ए वाला काम बी वाला भी कर सकता है, बी वाला ए वाला भी कर सकता है, क्योंकि जब हम इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो सारी चीजें आपस में जुड़ी हुई होती हैं, इसलिए जो विभिन्न डिपार्टमेंट हैं वो मिलकर काम करते हैं। तो अमेरिका में बस आपको तीन याद रखनी है, एक तो है एफबीआई, एक है सीआईए और एक है ओडनी, बस इससे बाहर एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा। अब बात करते हैं ब्रिटेन। तो ब्रिटेन में आपको एम आई सिक्स बहुत पूछते हैं एग्जाम में और एम आई फाइव बहुत ज्यादा पूछते हैं। तो इसके अलावा वहां पे जे आई ए होती है, जिसको जे आई सी जिसको बोलते हैं जॉइंट इंटेलिजेंस कमेटी, जे आई सी, ये इंटेलिजेंस गैदर करती है वहां पे। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एम आई सिक्स, क्योंकि ये वहां की सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस है जिसे एम आई सी बोलते हैं। तो इसका काम है ब्रिटेन में टेररिज्म को रोकना, साइबर, साइबर क्राइम्स वगैरह को रोकना और दूसरे देशों पे नजर रखना। तो एम आई सिक्स। और फिर है एम आई फाइव, ये भी सीक्रेट सर्विस है एम आई फाइव, और ये वहां पे ब्रिटेन की जो डेमोक्रेसी है उसको प्रोटेक्ट करती है, ब्रिटेन के जो आर्थिक हित हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट, उनको प्रोटेक्ट करती है, आतंकवाद और जासूसी को रोकती है। इसको हम बॉक्स 500 भी बोलते हैं, ठीक है, बॉक्स 500 एम आई फाइव को। तो ब्रिटेन की आपको बस दो याद रखनी है, एम आई फाइव और एम आई सिक्स।
उसके बाद इजराइल। इजराइल एक ऐसा देश है जो यहूदियों का देश है, जो ज्यूज का देश है, चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है और जैसे सीरिया है, जैसे ईरान है, इराक है, चारों तरफ से जो इजराइल है दुश्मनों से घिरा हुआ है। तो इजराइल की जो एजेंसी है, दो बहुत आती हैं एग्जाम में, एक का नाम है मोसाद और एक का नाम है शियाबेट। पहले मोसाद देखते हैं। मोसाद का मतलब होता है कि जो institute for intelligence and special operation, तो ये वहाँ की इंटेलिजेंस गैदर करती है, कोवर्ट ऑपरेशन करती है, यानी गुप्त ऑपरेशन करती है। एक, एक ऑपरेशन है जो एग्जाम में आता है, wrath of God. Wrath of God basically क्या हुआ था, ओलंपिक गेम्स हुए थे म्यूनिक में, वहाँ पे इसराइल की जो टीम थी उसको मार गिराया था, राइट। तो इसराइल ने एक एक को खोज खोज के मारा फिर कि कहाँ से कौन व्यक्ति थे जिन्होंने इसराइल की टीम को मारा, जिसने भी जो भी लोग थे। इस पर एक फिल्म भी बनी है जिसका नाम है म्यूनिक। ये फिल्म मैं चाहता हूँ आप ज़रूर देखें, म्यूनिक, ये आपको पता चलेगा मोसाद ने क्या किया, कैसे ऑपरेशन किया। और एक इसराइल का जो एजेंट है, जासूस था, बहुत कॉमन है, जिसके बारे में एग्जाम में तो नहीं आता लेकिन वैसे आपको पता होना चाहिए, एली कोहेन। ठीक है, एली कोहेन ने सीरिया में जासूसी करी थी और इसराइल ने जो गोलन हाइट्स को ऑक्यूपाई करा, जो वेस्ट बैंक को कुछ हिस्सा ऑक्यूपाई करा, जेरूसलम का काफ़ी सारा हिस्सा ऑक्यूपाई करा, उस सब में काफ़ी बड़ा रोल रहा एली कोहेन का। तो एली कोहेन एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर इसराइल की दूसरी इंटेलिजेंस सर्विस है जिसको बोलते हैं शिन बैट या शबाक। तो शिन बैट या शबाक बोलते हैं और ये वहां पे इंटरनल इंटेलिजेंस सर्विस है, यानी आंतरिक सुरक्षा देखती है, और मोसाद जो है वो फॉरेन इंटेलिजेंस देखती है। क्लियर। एक और है इसराइल में जिसका नाम है अमन। अमन ये वहां पे मिलिट्री इंटेलिजेंस देखती है। तो आपको याद रखना है मेन दो, एक तो है शिन बैट जिसको शबाक बोलते हैं और दूसरा है मोसाद। अब बात करते हैं फ्रांस। फ्रांस में कोई बहुत ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप नाम याद रख लो, आ, रख सको तो डीजीएसआई, डीजीएसआई जो है general directorate for internal security, और डीजीएसई यानी general directorate for external security. तो एक इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, एक एक्सटर्नल सिक्योरिटी के लिए डीजीएसआई और डीजीएसई, बस इतना काफी है। कनाडा की बहुत आसान है, कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस, इसमें कुछ खास नहीं है ज्यादा। ऑस्ट्रेलिया की एनआईसी नेशनल इंटेलिजेंस कम्युनिटी, ये वहां की मेन है नेशनल इंटेलिजेंस कम्युनिटी, और इसके अंदर फिर बहुत सारी सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज और दूसरे संगठन आते हैं, तो वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, जैसे कि एएसआईएस या एएसआईओ, ये Australian secret intelligence service, Australian security intelligence organisation. Germany, ये इंपॉर्टेंट है, जर्मनी के दोनों याद रखने हैं आपको। बीएनडी, बीएनडी की फुल फॉर्म है ये, ये जर्मन भाषा में लिखा हुआ है तो आपको जरूरी नहीं है कि ये फुल फॉर्म याद रखनी है, वैसे भी बहुत बड़ी है, मैं तो शायद इसका उच्चारण भी नहीं कर पाऊंगा। बुंदेसना क्रिस्टैन डिंस्ट, लेकिन आपको बस बीएनडी याद रखना है, फेडरल इंटेलिजेंस सर्विस बीएनडी। ये वहां की मेन फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस है जो विदेशी इंटेलिजेंस को गैदर करती है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं बीएनडी, ये काफी इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद है बी एफ़ वी, ये भी आपको याद रखना है। अगेन इसकी फुल फॉर्म जर्मन में है, बुंडेस्टेमेट फुर वर्फासुंगशुट्स, ये इसकी फुल फॉर्म है। ये वहाँ की आंतरिक सुरक्षा देखती है। तो जर्मनी की दोनों इंपॉर्टेंट हैं, एक तो है बी एन डी और एक है बी एफ़ वी. उसके बाद जापान, जापान के आपको नाइचो याद रखनी है। ये नाइचो वैसे इसको वहाँ पे बोलते हैं cabinet intelligence and research office, cabinet intelligence and research office, इसको वहाँ पे नाइचो कहा जाता है और ये वहाँ की आतंकवाद से रिलेटेड जो इंटेलिजेंस है वो गैदर करती है। उसके बाद है पब्लिक सिक्योरिटी इंटेलिजेंस एजेंसी जापान में, जिसको काउआन चोसा चाउ बोलते हैं, ये वहाँ की नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है। रशिया, रशिया की एग्जाम में एसवीआर बहुत आती है, केजीबी बहुत आती है, एफएसबी पूछते हैं, तो रशिया की आपको सारी याद रखनी पड़ेंगी। तो रशिया की केजीबी तो अब तक नहीं, नहीं है, क्योंकि जब यूएसएसआर टूटा था 1991 में तो केजीबी खत्म कर दी गई थी। तो याद रखिए रशिया की जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एसवीआर, ठीक है। एसवीआर मतलब होता है, ये इसकी फुल फॉर्म है कुछ रशियन भाषा में, उसको याद नहीं रखना, लेकिन वहाँ की ये फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस है, फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस है, विदेशी इंटेलिजेंस गैदर करती है एसवीआर, क्लियर। और एसवीआर जो है इसने केजीबी को, केजीबी को रिप्लेस किया था। बेसिकली केजीबी जो है उसकी बजाय एसवीआर और एफएसबी दोनों बने थे। दूसरी है फेडरल सिक्योरिटी सर्विस, ये मेन एजेंसी है जिसने केजीबी को ये इंटेलिजेंस गैदर करके देती थी, ठीक है। तो रशिया में आपको याद रखना है एसवीआर, एफएसबी। उसके बाद एफएसओ भी है, यानी फेडरल गार्ड सर्विस, इसको हम फेडरल प्रोटेक्टिव सर्विस या फेडरल गार्ड सर्विस भी बोलते हैं, और ये रशिया में जो बड़े लोग हैं, हाई रैंकिंग स्टेट ऑफिशियल, उनको प्रोटेक्ट करती है। उसके बाद रशिया में है जीआरयू, ये वहाँ की फॉरेन मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसी है जीआरयू। और फाइनली केजीबी, केजीबी की फुल फॉर्म भी रशियन में है और ये 91 में खत्म कर दी गई थी। तो आप कौन कौन सी याद रखेंगे? आपको याद रखनी पड़ेगी SVR super important, FSB again super important और केजीबी सुपर इंपॉर्टेंट। बांग्लादेश, बांग्लादेश में है national security intelligence, national security intelligence. Pakistan की याद रख लीजिए, पूछते हैं आईएसआई, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ये मेन है पाकिस्तान की। जैसे भारत में रॉ होती है वैसे ही पाकिस्तान में आईएसआई होती है। ये पाकिस्तान, इसके तीन विंग होते हैं, इंटरनल, एक्सटर्नल और फॉरेन रिलेशन विंग, यानी counter intelligence, counter espionage, counter terrorism, आतंकवाद के खिलाफ लड़ना और इन सब चीज़ों में काम करती है ISI. ISI very very important. फिर जैसे भारत में आईबी होता है intelligence bureau, पाकिस्तान में भी intelligence bureau होता है जो वहाँ की इंटरनल सिक्योरिटी को देखता है, यानी सिविलियन सिविलियन इंटेलिजेंस गैदर करता है। और डीजीएमआई जो वहाँ पे मिलिट्री इंटेलिजेंस को देखता है, यानी director general for military intelligence. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है आईएसआई।
चाइना, चाइना में आपको याद रखना है गुआनबू बोलते हैं जिसे एमएसएस, यानी कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट सिक्योरिटी, यानी एमएसएस, इसको गुआनबू भी बोलते हैं। और फिर है मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक सिक्योरिटी जिसे एमपीएस बोलते हैं। चाइना की एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी है जो एग्जाम में आती है, थाउजेंड ग्रेन्स ऑफ सैंड, यानी जो इंटेलिजेंस होती है वो बहुत सारे सोर्सेज से होती है। जैसे आप मिट्टी के कण होते हैं ना, तो मिट्टी यहाँ से भी ले लो, वहाँ से भी ले लो, हर जगह से ले लो, फिर उस मिट्टी को छानो, फिर उसमें से आपको, अ, काम की चीज मिलेगी। तो इसको बोलते हैं थाउजेंड ग्रेन्स ऑफ सैंड, यानी चाइना हर जगह से इंटेलिजेंस गैदर करता है और फिर उसे आपस में जोड़ता है और उससे फिर वो निष्कर्ष निकालता है। तो थाउजेंड ग्रेन्स ऑफ सैंड जो स्ट्रेटेजी है वो चाइना की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो चाइना की इंटेलिजेंस एजेंसी कौन सी है? एक है एमएसएस और एक है एमपीएस, राइट। एमएसएस पूछा, पूछ, पूछेंगे, अगर पूछेंगे तो इसको हम गुआनाबू भी बोलते हैं। ये मेन वहां की फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी है। आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसीज पे। काफी सारी हैं इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसीज, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले criminal investigation department CID. CID और सीबीआई में क्या फर्क होता है? बस इतना फर्क है, सीबीआई सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर होती है, सीआईडी स्टेट गवर्नमेंट के अंडर होती है। तो सीआईडी किसको रिपोर्ट करेगी? जो गृह मंत्री है स्टेट का, स्टेट होम मिनिस्टर। और सीबीआई रिपोर्ट किसको करेगी? जो सेंट्रल गवर्नमेंट में होम मिनिस्टर है। तो सीबीआई और सीआईडी ये दोनों जो हैं इन्वेस्टिगेशन करती हैं, राइट, केसेस सॉल्व करने में हेल्प करती हैं, क्राइम इन्वेस्टिगेशन करती हैं। और एक व्यक्ति हैं राय बहादुर पंडित शंभूनाथ, इन्हें हम फादर ऑफ इंडियन सीआईडी बोलते हैं। सीआईडी अंग्रेजों के जमाने में बनी थी, 1902 में बनी थी। और सीआईडी स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम करती है, सीबीआई सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर काम करती है, बस इतना फर्क है। फिर है central economic intelligence bureau CIB, ये 85 में बनी थी, 1985 में। ये डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू को रिस्पॉन्सिबल होती है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। तो ये भारत में जो इकोनॉमिक, अ, क्राइम्स होते हैं, जैसे स्मगलिंग है, पैसा स्मगल करना, मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स की चोरी, फ्रॉड वगैरह, इन पे नजर रखती है central economic intelligence bureau. Central economic intelligence bureau का जो हेड होता है वो एक डायरेक्टर जनरल होता है कोई, और वो special secretary to the government of India designation उसकी होती है, राइट। तो सीआईबी जो होती है वो अपनी, अ, जो इंफॉर्मेशन होती है वो किसको देता है? वो देता है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस काउंसिल को, ईआईसी। तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या होता है? एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है जो भारत में दो तरह के क्राइम्स को देखती है। ये भी department of revenue ministry of finance के अधीन आती है, और एक तो देखती है ये फेमा का वायलेशन यानी फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, और दूसरा prevention of money laundering act. FEMA और पीएमएलए, इन दोनों को देखती है enforcement directorate. Very very important. फिर है इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस काउंसिल, जो मैंने आपको बताया था, central economic intelligence bureau CIB किसको रिपोर्ट करता है? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस काउंसिल। और इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस काउंसिल ये मेन फोरम है जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उसके अंडर आता है और ये नजर रखता है भारत में आर्थिक अपराधों पे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे मेंबर होते हैं। ये मेन इंटेलिजेंस है हमारी, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस जो मेन है वो है ईआईसी। तो ईआईसी में आरबीआई का जो गवर्नर होता है वो भी इसका मेंबर होता है, सेबी का डायरेक्टर जो होता है चेयरमैन वो भी इसका मेंबर होता है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का जो डायरेक्टर है वो भी इसका मेंबर होता है, narcotics control bureau, directorate of revenue intelligence और जो सेंट्रल इकोनॉमिक intelligence bureau मैंने आपको पढ़ाया था सीआईबी, उसका डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल इसका सेक्रेटरी होता है। यानी कि बहुत सारी जगह से ये 1990 में बनी थी और बहुत सारी जगह से ये इंटेलिजेंस गैदर करती है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस काउंसिल। उसके बाद है डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी। देखो जब हमारा कारगिल युद्ध हुआ तो वो एक इंटेलिजेंस फेलियर था, क्योंकि हमें पता नहीं था कि पाकिस्तान आतंकवादियों को भेजेगा और हमारे जो पीक्स हैं, टॉप पीक्स यानी ऊंचाई वाले एरिया, उनको ऑक्यूपाई कर लेगा। तो ऐसे में उस वक्त कारगिल रिव्यू कमेटी बनी। बाद में फिर जो हमारे डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे लाल कृष्ण आडवाणी, उन्होंने कहा हमें एक डेडिकेटेड, एक ऐसी आ, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जो डिफेंस इंटेलिजेंस को गैदर करे, स्पेशली डिफेंस के लिए। इसको नाम दिया गया डीआईए और ये फिर 2002 में बनी थी। कारगिल वॉर 99 में खत्म हुई थी, 1999 26 जुलाई को कारगिल वॉर खत्म हुई थी। उसके बाद कारगिल रिव्यू कमेटी बनी थी, उसके बाद फिर जाके तीन साल के बाद 2002 में डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी बनी थी। इसका जो हेड होता है वो एक डायरेक्टर जनरल होता है और वो ministry of defence ministry of defence के आ, उसमें काम करता है director general. In fact ministry of defence और जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होता है, जो नई पोजीशन बनाई है CDS, chief of defence staff, उसको रिपोर्ट करता है। तो सीडीएस और मिनिस्टर ऑफ डिफेंस दोनों को वो जाके रिपोर्ट करता है, उनके एडवाइजर का काम करता है। और जो भी इसका डायरेक्टर जनरल होता है डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी का, वो चेंज होता रहता है। कभी आर्मी का होता है बंदा, कभी वो नेवी का होता है, कभी वो एयरफोर्स का होता है, लेकिन वो ऑफिसर चेंज होता रहता है तीनों सर्विसेज से। तो ये है डीआईए। फिर है डीआरआई, रेवेन्यू इंटेलिजेंस। डीआरआई भी इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है डीआरआई, और ये एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस इन्वेस्टिगेशन वगैरह करती है, स्मगलिंग वगैरह को रोकती है। इतना ही नहीं, ये fire arms, gold, contraband, contraband मतलब जो भी चीज इंडिया में बैंड है अगर वो इंडिया के अंदर आती है तो उसे रोकती है। जैसे ड्रग्स है, नारकोटिक्स है, फेक इंडियन करेंसी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जाली नोट वगैरह, या हमारे एंटिक्स हैं, पुरानी जो ये मूर्तियां वगैरह होती हैं इनकी चोरी होती है, वाइल्ड लाइफ रिलेटेड क्राइम्स को भी ये रोकने में मदद करता है। लेकिन मेनली ये मनी लॉन्ड्रिंग, ब्लैक मनी और इन सब पे नजर रखता है डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। अब बात करते हैं intelligence bureau. हमारी जो one of the main intelligence agencies है, intelligence bureau बोलते हैं। इसका मोटो है, ध्येय वाक्य है जागृतम अहर्निशम, मतलब ऑलवेज अलर्ट, जागृतम अहर्निशम। ये हमारी डोमेस्टिक इंटेलिजेंस गैदर करती है, इंटरनल सिक्योरिटी को देखती है और काउंटर इंटेलिजेंस एजेंसी है। यानी काउंटर इंटेलिजेंस मतलब दूसरे देश जो इंटेलिजेंस कर रहे हैं उसको काउंटर करना। और ये बनी कैसे थी आईबी, तो बहुत पुरानी बात है, अठारह की बात है। मेजर जनरल चार्ल्स मैकग्रेगर, ये अपॉइंट किए गए थे ब्रिटिश इंडियन आर्मी के द्वारा शिमला में, और इनका काम यह था कि अफगानिस्तान में रशिया के जो ट्रूप्स हैं उन पर नजर रखे, क्योंकि ये एक पॉसिबिलिटी थी कि जो रशिया है वो भी कोशिश करेगा इंडिया पे इंडिया पे अटैक करने की ब्रिटिश आर्मी को, और वो कोशिश करेगा कि इंडिया पे राज करे। तो उस समय रशिया के जो ट्रूप्स हैं अफगानिस्तान में उन पर नजर रखने के लिए 1885 में एक मेजर जनरल चार्ल्स मैकग्रेगर को अपॉइंट किया गया था, और उनका काम यह था इंटेलिजेंस गैदर करे। फिर बाद की बाद में लगभग इसके 24 साल बाद 1909 में Indian political intelligence office create किया गया इंग्लैंड के अंदर, और इसका काम था भारत के जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, खास तौर पे जो रेवोल्यूशनरीज हैं, उन पर नजर रखो, राइट। और जब भारत आजाद हुआ तो इंडियन पॉलिटिकल इंटेलिजेंस, जिसे आईपीआई बोलते हैं, उसका नाम पलट के फिर आईबी हो गया और वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आ गई। तो intelligence bureau आज गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। फिर है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, ये 1986 में बना था और इसका मेन जो काम है वो है ड्रग ट्रैफिकिंग को रोकना, यानी जो ड्रग्स होते हैं उनकी अवैध तस्करी को रोकना और इलीगल सब्सटेंसेस जो हैं अवैध उनको रोकना। तो ये narcotics drugs and psychotropic substance act के प्रोविजन को इंप्लीमेंट करता है, लागू करता है। ये भी गृह मंत्रालय के अधीन आता है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो। फिर है रॉ। रॉ हमारी फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है। ये विदेशी इंटेलिजेंस को गैदर करता है, दूसरे देश भारत के ऊपर क्या करना चाह रहे हैं, किस तरह से हमारी सुरक्षा को खत्म करना चाह रहे हैं, किस तरह से हमें कॉम्प्रोमाइज करना चाह रहे हैं, तो वो रॉ देखता है। 1968 में बना था रॉ और इसका मेन काम है फॉरेन इंटेलिजेंस, आतंकवाद को रोकना, इंडियन पॉलिसी मेकर्स को एडवाइस देना और भारत के जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, फॉरेन स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, रणनीतिक और कूटनीतिक हमारे जो हित हैं, उनकी रक्षा करना। तो रॉ का जो मोटो है वो है धर्मो रक्षति रक्षित है, धर्मो रक्षति रक्षित है, ये है रॉ का मोटो, ध्येय वाक्य। इसके पहले डायरेक्टर थे रामेश्वर नाथ काओ, ठीक है, आर एन काओ बोलते हैं, ये पहले डायरेक्टर थे रॉ के और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। फिर है NIA, very very important, national investigation agency. ये मेनली टेररिज्म को रोकती है और ये बनी कब थी एनआईए? ये बनी थी 2008 में जो हमले हुए थे, 26/11 बोलते हैं जिन्हें, मुंबई में पाकिस्तान की तरफ से आतंकवादी घुस आए थे पानी के रास्ते से और ताज होटल और कई जगह मुंबई में आतंकवादी हमले करे थे उन्होंने, तो वो एनआईए उसके बाद बनी थी। यानी इसका काम है स्पेशली आतंकवाद को रोकना। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। और सबसे आखिरी है NTRO, national technical research organisation. ये टेक्निकल इंटेलिजेंस देखती है, जैसे साइबर इंटेलिजेंस हो गया, नजर रखना, सैटेलाइट वगैरह पे नजर रखना, सैटेलाइट को मॉनिटर करते रहना, हाईटेक सर्वेलेंस करना, जो कंप्यूटर वगैरह का काम है, जो टेक्निकल चीजें हैं, ठीक है, वो करता है एनटीआरओ। जैसे टेरेस्ट्रियल मॉनिटरिंग, यानी सैटेलाइट की मदद से दूसरे देशों के ऊपर नजर रखना, वो सारे काम जो है नेशनल सिक्योरिटी के, उनको करता है एनटीआरओ। ये 2004 में बना था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एनटीआरओ। और ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो है पीएमओ, उसके अधीन काम करता है। 2004 में बना था एनटीआरओ।
एनटीआरओ के अधीन, एनटीआरओ के ही नीचे एक ऑर्गेनाइजेशन आती है जिसे बोलते हैं एनआईसीआरडी, यानी national institute of cryptology research and development. तो एनआईसीआरडी जो है ये हमारी जो भी एनक्रिप्शन वाले काम है वो करती है, ठीक है। एनक्रिप्शन एंड लॉकिंग, कोडिंग वगैरह वाले जो काम होते हैं, उनको गुप्त दस्तावेज हैं वो सब है, उनको एनक्रिप्ट करना, ये सब काम करता है एनआईसीआरडी, और ये एनटीआरओ के अधीन काम करता है। एनटीआरओ हमारे वही सब प्रोटोकॉल्स फॉलो करती है जो आईबी और रॉ करती है, तो आईबी और रॉ से कम नहीं है किसी भी तरह से एनटीआरओ। सो ये थी Intelligence Agencies इंडिया और वर्ल्ड की सारी। इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। फिर भी अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं। ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन मैंने देखे हैं, इसलिए मैंने ये टॉपिक अलग से आपको पढ़ाया है। तो वीडियो छोटा था, लेकिन कई बार यही वीडियोस डिसाइड करते हैं कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। ये जो दो तीन नंबर एक्स्ट्रा होते हैं, कहीं ना कहीं यही लाइन के इधर या लाइन के उधर आपको धकेल देते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइए। कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। static gk का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था। मिलते हैं बाकी वीडियोस में। Thank you for watching.